हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग आज एक्सरसाइज 1.1 पे हैं और क्वेश्चन नंबर है 9। कह रहा है prove that the square of any positive integer is of the form 5q, 5q plus 1, 5q plus 4 for some integer q। तो हम लोग यहाँ लिखते हैं कि let a be the any positive integer, positive integer, a be the any positive integer। अब लिखेंगे कि when a is divided by, इसी के अकॉर्डिंग चलेंगे, divided by 5, क्वोशेंट जो है, क्वोशेंट है जो हम लोग ले लेते हैं यहाँ पर, देखिए इसमें q use किया है तो मैं क्वोशेंट k ले लेता हूँ, एंड एंड रिमाइंडर जो है ना, रिमाइंडर जो है ना r ले लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ से a equal to में क्या आ जाएगा, फाइव के प्लस are, और r zero से ग्रेटर होगा और जीरो के इक्वल भी होगा बट लेस देन होगा आपसे किससे, तो फाइव से। तो ये कैसे हुआ, तो by Euclid's division, by Euclid's division lemma. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से r का पॉसिबल वैल्यू क्या क्या हो सकता है, जीरो, वन, टू, थ्री, फोर तक, यही सब होगा ना। तो यहाँ से a equal to में फाइव के हो सकता है और फाइव के प्लस वन हो सकता है और फाइव के प्लस टू हो सकता है और फाइव के प्लस थ्री हो सकता है और फाइव के प्लस फोर हो सकता है। यही ना होगा आर का वैल्यू रखेंगे तो। चलिए तो अलग अलग इस केस में देखते हैं। केस फर्स्ट लेके a equal to में है फाइव के, ठीक है। अब यहाँ पे क्या कर रहा है, स्क्वायर करना है, तो लिखेंगे बाई स्क्वायरिंग। चलिए तो इसका स्क्वायरिंग करने से देखते हैं क्या आता है। हमें five q, five q plus one और फाइव क्यू प्लस फोर के फॉर्म में दिखाना होगा। तो स्क्वायरिंग करेंगे तो ए स्क्वायर इक्वल टू में फाइव के का स्क्वायर, यानी कि यहाँ आ जाएगा ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर। तो मैं क्या करता हूँ, इसे फाइव इंटू में फाइव के स्क्वायर लिख सकते हैं ना, ठीक है। तो यहाँ यहाँ इसके जगह क्यू लिख देंगे, यहाँ लिख देंगे कि वेयर क्यू इक्वल टू में फाइव के का स्क्वायर, ठीक है। तो देखो तो ये फाइव क्यू के फॉर्म में नहीं आ गया। अच्छा अगला केस देखते हैं, केस सेकंड लेके ए इक्वल टू में फाइव के प्लस वन लिखते हैं और फिर बाई स्क्वायरिंग, बाई स्क्वायरिंग, तो स्क्वायरिंग करने से देखिए क्या आ जाएगा, ए स्क्वायर इक्वल टू में हो जाएगा फाइव के प्लस वन का होल स्क्वायर, ठीक है। तो देखिए अब यहाँ से क्या आ जाएगा, फाइव के का square plus two into five k into में वन और प्लस वन का स्क्वायर, तो ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर प्लस का टेन के और प्लस का वन, इन दोनों में से फाइव कॉमन करते हैं तो फाइव के स्क्वायर और प्लस में टू के प्लस वन, यही ना हो जाएगा। चलिए ठीक है, अब इसके जगह पे हम लोग क्या रख देंगे, क्यू, तो फाइव क्यू प्लस वन इस फॉर्म में भी तो लाना था ना जी, where where q equal to में five k square plus two k. ठीक है, केस थर्ड लेते हैं। केस थर्ड में था ए इक्वल टू में फाइव के प्लस टू। ठीक है, चलिए तो फाइव के प्लस टू लेने से क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो लिखेंगे बाई स्क्वायरिंग, बाई स्क्वायरिंग, तो स्क्वायरिंग करिए तो ए स्क्वायर इक्वल टू में आ जाएगा फाइव के प्लस टू का होल स्क्वायर, यहाँ भी ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो फाइव के का square plus two into five k into two और प्लस में टू का स्क्वायर, तो यहाँ ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर और प्लस का ट्वेंटी के, ठीक है, और प्लस का फोर। तो इन दोनों में से क्या कॉमन है, तीनों में से तो कॉमन करना करने पे वो किसी फॉर्म पे नहीं आएगा, इन दोनों में से ही मैं यहाँ पर कॉमन कर लेता हूँ। तो इन दोनों में से हम लोग सिर्फ क्या कर लेते हैं कॉमन, सिर्फ फाइव कॉमन कर लेते हैं ताकि ये five m five q plus four के फॉर्म में हो जाए। तो यहाँ पे आपका बचेगा फाइव के स्क्वायर और प्लस का फोर के और प्लस फोर, तो यहाँ पे के रख क्यू रख देंगे तो फाइव क्यू प्लस फोर नहीं हो जाएगा, लिख देंगे कि वेयर क्यू इक्वल टू में फाइव के स्क्वायर प्लस में फोर के। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब देखते हैं अगला case, case four, a equal to में five k plus three by squaring, by squaring, इसका भी स्क्वायरिंग करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ से आ जाएगा ए स्क्वायर इक्वल टू में फाइव के प्लस थ्री का होल स्क्वायर। तो यहाँ देखो ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो five k square plus two into five k into three plus three का स्क्वायर, तो यहाँ ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर और प्लस में यहाँ पे कितना हो जाएगा थर्टी के और प्लस में नाइन। तो अब यहाँ पे देखिए मैं इसको सिंप्लीफाई करूंगा तो यहाँ ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर प्लस का थर्टी के और प्लस का मैं लिख देता हूँ फाइव प्लस फोर, तो इन तीनों में से सिर्फ फाइव कॉमन करेंगे ना, तो फाइव के स्क्वायर प्लस का सिक्स के और प्लस का वन बचेगा और प्लस फोर। तो इसके जगह पे मैं क्यू लिख देता हूँ, फाइव क्यू प्लस फोर यहाँ भी आ गया, तो लिख देंगे कि where Where q equal to में फाइव के स्क्वायर प्लस का सिक्स के प्लस वन, ठीक है। चलिए अब इसके बाद देखिए लास्ट वाला जो केस है, case number five, a equal to में five k plus four by squaring, तो इसका स्क्वायरिंग करेंगे तो ए स्क्वायर इक्वल टू में फाइव के प्लस फोर का होल स्क्वायर होगा। यहाँ सॉल्व करते हैं, क्या आ जाएगा ए प्लस बी के होल स्क्वायर से फाइव के का square plus two into five k into four plus four का स्क्वायर, तो ये ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर प्लस कितना हो जाएगा यहाँ पे फोर्टी के और प्लस का फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। अब देखिए इसे ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर प्लस का फोर्टी के और प्लस का फिफ्टीन प्लस वन ले सकते हैं। अब इन तीनों में से फाइव कॉमन करते हैं, तो फाइव कॉमन करोगे तो यहाँ पे five k square plus eight k plus three plus one यही ना होगा, तो इसके जगह पे मैं क्यू रख दूंगा तो ये फाइव क्यू प्लस वन हो जाएगा। तो वेयर क्यू इक्वल टू क्या लिख देंगे, तो फाइव के स्क्वायर प्लस का एट के और प्लस का थ्री। तो हमने प्रूव करके दिखा दिया ना कि यहाँ पे जब भी स्क्वायर कर रहे हैं तो फाइव के, फाइव के प्लस वन या फाइव के प्लस फोर के फॉर्म में आ रहा है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि hence, hence the square of, square of any positive integer, any positive integer, positive integer is of the form 5q, 5q plus 1, 5q plus 4 for, for some integer q, some integer q। समझ गए। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, करा show that the square of any odd positive integer is of the form eight q plus one for some integer q। तो हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं कि let, let n, n be the any, be the any odd, odd positive integer, integer integer of the form of the form मैं यहाँ पे ले लेता हूं फोर के प्लस वन और फोर के प्लस थ्री, ये दोनों ऑड है ना, ऑड पॉजिटिव इंटीजर है ना, तो हम लोग n को ऑड पॉजिटिव इंटीजर मान लिए और ये किस फॉर्म में है, इन दोनों फॉर्म में है, हो सकता है ऑड पॉजिटिव इंटीजर। तो मैंने यहाँ पर यहाँ पर इस तरह से लिया है। आप सोचो अगर आप और यहाँ पे एक इंटीजर लेते, पॉजिटिव इंटीजर n लेते और n में डिवाइड करते फोर से, तो हमारा क्यूसेंट अगर k आता, रिमाइंडर r आता, तो यहाँ से n इक्वल टू में क्या होता, फोर के प्लस आर, और r का पॉसिबल वैल्यू जीरो वन टू थ्री तक होता है। तो यहाँ n का वैल्यू क्या आ जाता, four k, four k plus one, four k plus two और फोर के प्लस थ्री होता। तो ये दोनों तो आपके इवन है, तो ये यही दोनों ना ऑड होंगे, तो मैंने इसीलिए डायरेक्ट यहाँ पर लिख दिया। ये आपका ऑड पॉजिटिव इंटीजर का फॉर्म में दिख रहा है ना, ऐसे भी दिख रहा है, आप के के जगह कोई भी इंटीजर रखोगे तो ये आपका ऑड ही होंगे, देख रहे हैं ना, कोई भी पॉजिटिव इंटीजर रख के देखोगे तो ये हमेशा ऑड ही आएगा। तो अब हमें क्या प्रूव करना होगा, तो ये जो ऑड पॉजिटिव इंटीजर है इनका स्क्वायर जो होगा एट क्यू प्लस वन के फॉर्म में होगा। तो केस फर्स्ट ले लेते हैं, n इक्वल टू में फोर के प्लस वन, ठीक है। अब इसका स्क्वायरिंग करते हैं, तो लिखते हैं by squaring n square equal to में फोर के प्लस वन का होल स्क्वायर। तो स्क्वायर करेंगे तो फोर के का स्क्वायर प्लस में two into four k into one और प्लस में वन का स्क्वायर, तो यहाँ सिक्सटीन के स्क्वायर प्लस का एट के और प्लस का वन हो जाएगा, है ना। इन दोनों में से मैं सिर्फ एट कॉमन करता हूँ क्योंकि मुझे एट क्यू प्लस वन के फॉर्म में दिखाना होगा। तो यहाँ पे बचेगा आपका टू के स्क्वायर, ठीक है, है ना, और फिर यहाँ पर प्लस का के फिर प्लस वन, ठीक है। तो अगर मैं इसके जगह क्यू लिखूं तो ये एट क्यू प्लस वन हो जाएगा, और लिख दूंगा यहाँ where where q equal to में टू के स्क्वायर प्लस में के, ठीक है। चलिए अब आगे यहाँ पर देखते हैं हम लोग, ठीक है, केस सेकेंड लेकर यहाँ पे n इक्वल टू में फोर के प्लस क्या था, थ्री है ना, दूसरा odd positive integer by squaring, यहाँ पे स्क्वायरिंग करके देखते हैं तो क्या हो जाएगा, यहाँ से एन स्क्वायर इक्वल टू में फोर के प्लस थ्री का होल स्क्वायर। तो इसे मैं ए प्लस बी के होल स्क्वायर तोड़ूंगा तो four k square plus two into four k into three plus three का स्क्वायर। तो यहाँ आ जाएगा सिक्सटीन के स्क्वायर और प्लस का कितना हो जाएगा यहाँ पे, तो टू फोर जा एट और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ठीक है, के और प्लस का थ्री का स्क्वायर नाइन। तो अब मैं यहाँ सिक्स सिक्सटीन के स्क्वायर प्लस का ट्वेंटी फोर के और प्लस का एट प्लस वन लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ। यहाँ से मैं एट कॉमन कर लेता हूँ, तो यहाँ पे टू के स्क्वायर और प्लस का थ्री के और प्लस का वन हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ eight q plus one where q equal to में टू के स्क्वायर प्लस का थ्री के प्लस वन, ठीक है। तो ये भी आपका एट क्यू प्लस वन के फॉर्म में आ गया, यह भी आपके एट क्यू प्लस वन के फॉर्म में आ गया। तो हम लोग यहाँ पे अब लिख सकते हैं कि hence, hence the square of the square of square of आपके क्वेश्चन में क्या था जी, square of any odd positive integer, square of any odd positive integer, positive integer is of the, is of the form, is of the form 8q plus 1 for some integer, कुछ इंटीजर्स के लिए, ठीक है, समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 11 number, so that any positive odd integer is of the form six q plus one, six q plus three, six q plus five, इन्हीं फॉर्म में से होगा, वेयर क्यू क्या है, सम इंटीजर है। तो हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं कि let, let a be any, any positive odd integer, odd integer, ये आपका ऑड इंटीजर है। When, when a is divided by, divided by 6, quotient हम लोग क्या ले लेते हैं कि क्वेश्चन हमारा जो है, क्वेश्चन है q and remainder r, and remainder r। तो हम लोग a equal to में क्या लिख सकते हैं, सिक्स क्यू प्लस आर, और यह r जीरो से ग्रेटर होगा या जीरो के इक्वल होगा बट लेस देन होगा सिक्स। ये कैसे हुआ, तो by Euclid, Euclid's division डिवीजन लेमा से, ठीक है। चलिए तो अब हम लोग यहाँ r का पॉसिबल वैल्यू क्या लिख सकते हैं, जीरो भी हो जाएगा, वन भी हो जाएगा, टू थ्री फोर फाइव तक। तो a equal to में यहाँ से क्या क्या हो सकता है, सिक्स क्यू हो जाएगा और सिक्स क्यू प्लस वन हो सकता है अगर r के वैल्यू को रखेंगे यहाँ पर, और six q plus six q plus two और सिक्स क्यू प्लस थ्री और six q plus six q plus four और सिक्स क्यू प्लस फाइव, यही ना हो गए पॉसिबल वैल्यू। चलिए तो ये सब आपके पॉसिबल वैल्यू हो जाएंगे ए के, ठीक है। लेकिन अब इसमें से देखो सिक्स क्यू टू से डिविजिबल है, सिक्स क्यू प्लस टू भी टू से डिविजिबल है और सिक्स क्यू प्लस फोर भी टू से डिविजिबल है। तो यहाँ लिख रहे हैं कि but six q six q plus two है ना and six q plus four are even positive integer integer integers, तीन है तो इंटीजर्स कर देते हैं, because because it is या because it's divisible by it's divisible by two, ये टू से डिविजिबल है तो ये आपके इवन हो गए ना, इवन पॉजिटिव इंटीजर, तो इवन पॉजिटिव इंटीजर है, देयरफॉर ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, सिक्स क्यू प्लस वन और सिक्स क्यू प्लस थ्री और सिक्स क्यू प्लस फाइव है ना, ये आपका ऑड पॉजिटिव इंटीजर हो जाएगा। यहाँ लिख सकते हैं कि hence hence the any any positive, जो क्वेश्चन में था उसी को लिखेंगे, positive odd integer odd integer is of the form is of the form is of the form six q plus one और सिक्स क्यू प्लस थ्री और सिक्स क्यू प्लस फाइव, ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेल्व नंबर कह रहा है prove that one of every three consecutive positive integer is divisible by three. हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं थ्री कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर के, तो हम लोग यहाँ ले लेते हैं let n n plus one and n plus two be three three consecutive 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 positive integers, positive integers, ठीक है। ये आपके पास थ्री कंसेक्यूटिव इंटीजर है। तो कह रहा है one of every three consecutive, यानी कि इन तीनों में से कोई एक आपका थ्री से डिविजिबल होगा, ठीक है। किसी भी यहाँ एन के जगह कोई भी आपका पॉजिटिव इंटीजर लेते हैं तब, ठीक है। आप देखो ना, यहाँ वन रखोगे तो यहाँ वन आएगा, यहाँ टू आएगा और यहाँ थ्री आ जाएगा। तो देखो तो ये दोनों तो डिविजिबल नहीं, ये डिविजिबल हो जा रहा है। टू रखोगे तो यहाँ टू आएगा, यहाँ थ्री आएगा, यहाँ फोर आएगा, तो ये डिविजिबल हो जा रहा है कि नहीं थ्री से। तो यानी कि तीनों में से कोई एक थ्री से डिविजिबल होगा। आप एन के जगह कोई भी पॉजिटिव इंटीजर रख के देख लो, ठीक है। इसे हमें यहाँ पे यही प्रूव करके दिखाना है। तो हम लोग लिखते हैं कि when n is divided by divided by हम लोग n को डिवाइड किससे कर देते हैं थ्री। हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं कि हमारा क्वेश्चन जो है ना वह क्वेश्चन q है एंड रिमाइंडर जो है ना, रिमाइंडर वह रिमाइंडर r है। तो n equal to क्या आ जाएगा थ्री क्यू प्लस आर, और r zero के इक्वल होगा या जीरो से ग्रेटर होगा बट लेस देन होगा किससे, थ्री से। कैसे हुआ, तो by Euclid Euclid's division lemma, Euclid division lemma से, ठीक है। तो r का पॉसिबल वैल्यू यहाँ पे देखो r zero के इक्वल है और जीरो से ग्रेटर भी है लेकिन थ्री से लेस देन है, यानी कि जीरो वन टू हो जाएगा। तो r का वैल्यू जीरो वन टू लोगे तो n equal to में क्या आ जाएगा थ्री क्यू और थ्री क्यू प्लस वन और थ्री क्यू प्लस टू, ठीक है। अब देखिए इसके बाद इन तीनों को एक एक करके लेकर देखते हैं, ठीक है। तो केस फर्स्ट लेते हैं, जब हम लोग n के जगह पे थ्री क्यू लेते हैं तब एक एक करके तीनों हम लोग इंटीजर के लिए देखते हैं। तो n equal to three q जब हम लोग लेंगे, पहला case when n equal to three q लेते हैं तो यहाँ देख रहे हैं ना कि आपका थ्री क्यू थ्री से डिविजिबल है, देख रहे हैं ना। यहाँ जो n बराबर थ्री क्यू ले रहे हैं, जब लिख सकते हैं कि which is which is divisible by divisible by three, ये थ्री से डिविजिबल है। तो जब यही थ्री से डिविजिबल हो जा रहा है तो ये दोनों थ्री से डिविजिबल नहीं होंगे, ये दिखाना होगा। तो अब मैं बात करता हूँ n प्लस वन की, ठीक है। तो n प्लस वन यानी कि आ जाएगा थ्री क्यू प्लस वन, तो ये नहीं है ना जी डिविजिबल बाई थ्री, तो लिख दे रहा है यहाँ रिमाइंडर आपका वन बच रहा है, ठीक है, ये आपका रिमाइंडर वन बच रहा है। यहाँ देख रहे हैं ना हम लोग, लिख सकते हैं, नीचे लिख देता हूं मैं कि n plus one leaves remainder leaves remainder कितना आ रहा है, one when divided by three, यानी कि ये इससे डिविजिबल नहीं है, है ना। इसका मतलब यह हुआ कि n plus one is not divisible by divisible by three, ठीक है। अच्छा, अगर मैं अब n plus two की बात करूं तो n plus two के लिए n के जगह पे आप क्या लिखोगे, थ्री क्यू, तो थ्री क्यू प्लस टू आ जाएगा, तो ये भी आपका टू से डिविजिबल नहीं, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं दो रिमाइंडर आ रहा है, तो n plus two leaves remainder leaves remainder two when divided by three, तो यहाँ रिमाइंडर टू आ जा रहा है। यहाँ पे लिख सकते हैं कि n plus two is not divisible by three. तो देखें ना, इन तीनों में से n, n plus one और n plus two में से n आपका डिविजिबल हो रहा है थ्री से, तो ये दोनों डिविजिबल नहीं हो रहे थ्री से। अब केस सेकंड वाला लेके चलते हैं, ठीक है। हम लोग यहाँ पे यहाँ पे ऊपर चाहो तो लिख भी सकते हैं, यहाँ ऊपर चाहो तो पहले इसको लिख देते हैं, पहले लिख ही देते हैं। यहाँ पे मैं लिख देता रहा हूँ कि आपका जो हमें यहाँ से मिल रहा है दस, n is divisible by divisible by three but n plus one and n plus two is not divisible by divisible by three, ठीक है। अच्छा, अब केस सेकेंड ले लो। केस सेकेंड में क्या था, तो हम लोग n equal to में देखे थे थ्री क्यू प्लस वन, यही ना है। तो अब देखिए यहाँ पे हम लोग ये लिए हैं कि when n equal to three q plus one है, तो यहाँ पे मैं क्या देख रहा हूँ कि n यहाँ पे हमें लिप्स रिमाइंडर कितना मिलेगा, one, remainder one when divided by three, तो ये आपका थ्री से डिविजिबल नहीं है ना जी, n is not divisible by divisible by three, ठीक है। अच्छा, अब हम लोग बात करते हैं n plus one की, तो यहाँ थ्री क्यू प्लस वन रखेंगे n के जगह और फिर प्लस में वन, तो आ जाएगा यहाँ पे थ्री क्यू प्लस टू, तो हमें यहाँ रिमाइंडर टू मिल रहा है। तो मैं लिखूंगा कि n plus one leaves remainder leaves remainder two when divided by divided by three. तो लिख सकते हैं कि n plus one is not divisible by divisible by three, ठीक है। चलिए अब n plus two की बात कर लेते हैं। ये n plus one हो गया, अब n plus two की बात करते हैं। तो n के जगह थ्री क्यू प्लस वन रखना है और प्लस में है टू, यानी कि ये थ्री क्यू प्लस थ्री हो जाएगा। यहाँ से थ्री कॉमन करेंगे तो यहाँ क्यू प्लस वन आ जाएगा। तो ये दिख रहा है ना कि which is divisible by three, यहाँ लिख सकते हैं कि which is divisible by three. तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे कि दस n plus two is divisible by divisible by three but but n and n plus one is not divisible by three. समझ गए? अच्छा, अब केस थर्ड लेते हैं। Case third, when n equal to में क्या हो जाएगा आपका थ्री क्यू प्लस टू। तो यहाँ पे थ्री क्यू प्लस टू में देख रहे हैं रिमाइंडर आपका टू बचेगा ना, लिखेंगे n plus one, sorry n है ना जी, sorry n n leaves remainder leaves remainder two है ना, when divided by divided by three. अच्छा, अब n के लिए हो गया, तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि n is not divisible by three, है ना, रिमाइंडर टू आ रहा था, डिविजिबल नहीं है। अच्छा, अब लेते हैं हम लोग, बात करते हैं n plus one के लिए। तो यहाँ पे थ्री क्यू प्लस टू रखोगे n के जगह और प्लस में वन, तो यहाँ पे थ्री क्यू प्लस थ्री आ जाएगा, थ्री कॉमन करोगे तो क्यू प्लस वन। तो यहाँ पे दिख रहा है ना, which is divisible by three, which is divisible by three, ये आपका थ्री से डिविजिबल है, डिविजिबल बाई थ्री। अच्छा, एक और है एन प्लस टू, इसको देख लेते हैं, ये नहीं होना चाहिए क्योंकि एक प्रूफ हो गया। तो यहाँ पे थ्री क्यू प्लस टू रखेंगे और प्लस में टू है, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा थ्री क्यू प्लस फोर। तो अब हम लोग इसे three q plus three plus one करेंगे, थ्री कॉमन करेंगे, यहाँ q plus one plus one आ जाएगा। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि n plus two leaves remainder leaves remainder one, one है ना रिमाइंडर बचेगा, when when divided by divided by three, n plus two को डिवाइड करेंगे थ्री से तो रिमाइंडर आपका वन बचेगा। तो लिख सकते हैं कि यहाँ पर n plus two is not divisible by divisible by three. तो हमें यहाँ पे लिख सकते हैं ऐसे कि दस n plus one is divisible by divisible by three but n and n plus three n plus two sorry n plus two are not divisible by divisible by three। ठीक है, आप यहाँ पे सुधार कर देंगे, मैंने इज दे दिया है, कहाँ है यहाँ पे देखो दूसरे केस में आपने यहाँ पे देखो यहाँ पे आर कर देना। ठीक है, दो टर्म है ना, एन और एन प्लस वन, ऊपर भी मैंने कर दिया होगा गलती से। ठीक है, यहाँ पे भी आर कर देना, इसको आप लोग सुधार कर दोगे। ठीक है, क्लियर हो गया। तो इस वीडियो को हम लोग यहीं पे एंड कर देते हैं। नेक्स्ट है ना, और शायद इसमें आप लास्ट में लिखना भूल गए हो, ये भी लिख देना कि hence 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 one of every three consecutive consecutive positive positive integers is divisible by three। समझ गए? अब इस वीडियो को यहीं पे इन कर देते हैं। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है पाथ फाइंडर क्लासेस छपरा, दूसरा है आपका भारती भवन RAVIKANT SIR, भारती भवन RAVIKANT SIR, RAVIKANT SIR, और तीसरा चैनल है RAVIKANT SIR के नाम से। तीनों को सब्सक्राइब कर देंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे www.ravikantsir.in और यहाँ पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक पे पाथ फाइंडर क्लासेस छपरा को लाइक एंड फॉलो करना नहीं भूलेंगे।